हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे रेलवे के स्टॉक्स के बारे में। चार स्टॉक्स मैंने लिए हैं। पहला है IRCTC, फिर है rail vikas nigam limited, फिर texmaco rail and engineering और लास्ट में है titagarh wagons. IRCTC के बारे में एक और बात बताना चाहूँगा, OFS की बात चल रही है जो कि है ऑफर फॉर सेल। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रमोटर्स के पास 87.4% शेयर्स हैं और सेबी के हिसाब से इसे 75% पे लाना होगा। इस वजह से यहाँ पे ऑफ़र फॉर सेल हो रहा है 12.4% का। अगर कोई बायर सामने आ जाता है, इंस्टीट्यूशनल बायर या एफआईआई या डीआईआई, कोई भी एक पर्टिकुलर या चार पांच ग्रुप मेंबर्स आ जाते हैं बाई करने के लिए, तो वो डायरेक्टली उनसे एक डील फिक्स करेंगे, अमाउंट फिक्स करेंगे और उन्हें सेल कर देंगे, शेयर्स ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ऑफ़र फॉर सेल का स्टॉक प्राइस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अनटिल एंड अनलेस कि स्टॉक प्राइस तब गिर सकता है अगर उन्हें ऑफ़र फॉर सेल बहुत नीचे के प्राइस में दे दिया है, यानी कि 1340 चल रहा है, 1200 पे उनको दिया है, तो एक इफ़ेक्ट आ सकता है स्टॉक प्राइस पे। दूसरी तरीके से इफ़ेक्ट तब आएगा अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, वैसे ये 87% जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास है क्योंकि वही इनके प्रमोटर्स हैं। अगर वो ओपन मार्केट में सेल करते हैं तो प्राइस में करेक्शन आएगा। उसके अलावा अगर वो किसी फिक्स प्राइस पे ऑफ़र कर रहे हैं तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बट ओपन मार्केट नहीं कर रहे वो लोग, ऑफ़र फॉर सेल कर रहे हैं, एक स्टॉक प्राइस फिक्स होगा, उस पर वो शेयर्स ट्रांसफ़र होंगे या सेल होंगे। तो ये तो थी OFS के news के बारे में। चलते हैं फाइनेंशियल्स के तरफ डायरेक्टली। ये जो share capital, reserves and surplus, current liability, other liability आपको यहाँ पे दिख रहा है, वो मैंने यहाँ पे कॉपी किया है। और नेट प्रॉफिट जो कि यहाँ से मैंने लिया है, एनुअल नेट प्रॉफिट 528.57, वो मैंने यहाँ पे लिया है। उसी तरीके से rail Vikas Nigam, Texmaco, Titagarh wagon, इन सब का मैंने अमाउंट यहाँ पे ले लिया है। अब कैलकुलेशन के हिसाब से डेट टू इक्विटी का परसेंटेज 50% से नीचे होना चाहिए, तो हम उसे एक अच्छी कंपनी मानेंगे। और return on equity more than 8% होना चाहिए, यानी जितना आपका इक्विटी है उसके सामने आपको प्रॉफिट कितना हो रहा है उसका परसेंटेज। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैंने शेयर कैपिटल और रिजर्व्स ऐड किया है, टोटल इक्विटी। लाइबिलिटी में आप देख सकते हैं current liability, other liability add किया है। प्रॉफिट यहाँ से सीधा सीधा ले लिया है, ये लाइबिलिटी को इक्विटी से डिवाइड किया है तो 145% आया है। रिटर्न ऑन इक्विटी आप देख सकते हैं, प्रॉफिट और टोटल इक्विटी को, प्रॉफिट को डिवाइड किया है टोटल इक्विटी से, सो 40%।
अब सबसे पहली बात texmaco का अगर आप देखेंगे टोटल प्रॉफिट नेगेटिव है, डेट टू इक्विटी 181% है, चारों में से ज़्यादा। सो ये लास्ट ऑप्शन है, इसको हम कर देते हैं नंबर फोर। उसके बाद जो है वो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं titagarh wagons 70% पे है, यानी सबसे कम इसका ही है डेट टू इक्विटी। लेकिन प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो काफ़ी कम है। इसका अगर थोड़ा और जांच पड़ताल आप करेंगे तो इसके इनकम स्टेटमेंट से ही हमें पता चल जाएगा कि क्या चल रहा है। यहाँ पे आप देखिए प्रॉफिट पहले से कम है और इस बार काफ़ी ज़्यादा माइनस में। ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो result आएगा वो और भी ख़राब आएगा, क्योंकि पैंडमिक की वजह से चार से छः महीने ऑलरेडी हो चुके हैं और सब कुछ बंद पड़ा है। सो उस पर भी एक इम्पैक्ट आएगा। तो फ़िलहाल के लिए ये भी ऑप्शन में नहीं है, तो इसको मैं कर देता हूँ थ्री। अब इन दोनों में 145% डेट टू इक्विटी रेशियो है IRCTC का और 142 RVNL का। लेकिन प्रॉफिट मार्जिन अगर आप देखेंगे यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन 34% है और RVNL का सिर्फ 7% है। सो इन दोनों में अगर मैं सेलेक्ट करना चाहूँगा तो IRCTC को पहले और RVNL को बाद। तो यहाँ पे मैंने नंबरिंग कर दी है एज़ पर दी रेशियो कि भाई डेट टू इक्विटी कितना है और रिटर्न ऑन इक्विटी कितना है। ये फंडामेंटली चेक कर रहे हैं हम। फंडामेंटली जो भी कंपनी स्ट्रांग होगी उसमें आपको इन्वेस्ट करना है, बाकी किसी में नहीं करना है। अब एक बात और बताता हूँ। अब यहाँ पे तो मैंने नंबरिंग कर दी है, सबसे पहले पे IRCTC, दूसरा RVNL, तीसरा titagarh और चौथा texmaco rail. अब सपोज़ आपने दस हज़ार रुपये सोचे इन्वेस्ट करने का, आपको लगेगा बाईस रुपये के शेयर में इन्वेस्ट करूँगा तो पाँच सौ शेयर के आसपास आएगा और तेरह सौ के शेयर में इन्वेस्ट करूँगा तो सिर्फ सात शेयर आएंगे। बट एक चीज़ आप समझिए, अगर ये दस परसेंट से बढ़ता है तो समझो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के पास जाएगा और ये पंद्रह सौ के पास जाएगा। दस हज़ार पे टेन परसेंट आपका हज़ार रुपया होगा। वो अब आप सात खरीदे या पाँच सौ खरीदे उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप ये चीज़ समझिए कि दस हज़ार में आपको रिटर्न्स कितना आ रहा है। टेन परसेंट अगर आपका रिटर्न आ रहा है तो फिर वो हज़ार रुपया ही होगा, फिर वो सात शेयर हो या पाँच सौ शेयर हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो कभी भी आप इन्वेस्ट करें तो ये नहीं सोचे कि काफ़ी महंगा शेयर है या कितना बढ़ेगा या कितना कम है, कम शेयर मिलेंगे, ज़्यादा शेयर मिलेंगे, वो नहीं सोचना है। आपको ये सोचना है कैपिटल एम्प्लॉयड में आपको कितना रिटर्न मिल सकता है, किस स्टॉक प्राइस की एबिलिटी है आगे जाने की, उस बेस पे आपको स्टॉक सेलेक्ट करना है। अभी यहाँ पे अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो सिर्फ सात ही शेयर आएंगे, लेकिन अगर ये पंद्रह सौ होता है तो आपको ग्यारह हज़ार हो जाएंगे और बाईस रुपये का पच्चीस रुपये होएगा तब आपको हज़ार रुपये मिलेंगे। सो जो मूवमेंट है उस हिसाब से ही आपको चलना है। अब और एक बात आपको बताता हूँ, अभी जो करेक्शन हुआ था, यहाँ पे आप देखिए 625 लो है और करंट मार्केट प्राइस 1341। अगर आपने यहाँ पे buy किया होता 625, इसका डबल होता है 1300, यानी कि 100% रिटर्न। अगर आपने इसमें 10,000 डाले होते तो वो 20,000 हो गए होते, ठीक है। अब चलते हैं रेल विकास के तरफ। यहाँ पे आप लो देख सकते हैं दस हज़ार, सॉरी, दस रुपया बीस पैसा और करंट प्राइस है 22.75। दस रुपये बीस पैसे का डबल अगर मैं करूँगा तो बीस रुपया चालीस पैसा होगा, जो कि 100% होता है। ये 22 पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है, ये हो सकता है 110% या 112% के आसपास हो। लेकिन ये बात आप समझिए, अगर आपने दस हज़ार रुपये इसमें भी डाले होते तो उसका बीस हज़ार ही होता, बीस से ज़्यादा नहीं होता। नंबर ऑफ़ शेयर्स पे आपको ध्यान नहीं देना है। यहाँ पे भी बीस हज़ार हो रहा है और IRCTC में डालते तो भी बीस हज़ार होता। सो इस वजह से परसेंटेज पे ध्यान दीजिए, नंबर ऑफ़ शेयर्स पे ध्यान मत दीजिए। पेनी स्टॉक की तरफ मत जाइए कि यार दस रुपये का शेयर है और ये तेरह सौ का शेयर है, उससे मैटर नहीं करता है। तेरह सौ की एक काबिलियत है पंद्रह सौ जाने की और दस रुपये की काबिलियत बारह रुपये जाने की, उसमें ही डिफरेंस है। क्या उसके fundamentals है, क्या उसकी कैपेबिलिटी है, उस हिसाब से अपना स्टॉक सेलेक्ट करें। यहाँ पे मैंने वन टू थ्री फोर आपको बता दिया है। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहें तो ये पहला पिक है। IRCTC के बारे में और एक बात बता दूँ, इसे मोनोपोली दिया गया है टिकट बुकिंग के लिए और सबसे अच्छी बात यह है कि टिकट्स जो कैंसिल होता है उसका जो अमाउंट है वो काफ़ी बड़ा अमाउंट आता है, जो कि प्योर प्रॉफिट है उनके लिए। उसके पीछे कोई कॉस्ट नहीं है क्योंकि ऑलरेडी टिकट्स वेटिंग लिस्ट में होती है और वो कैंसिलेशन होते ही सीट तो फुल ही होती है। इंडिया में आपको पता है सीट्स खाली जल्दी से मिलती नहीं है। सो IRCTC एक कंपनी है जो आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये एक कंपनी है, क्योंकि मोनोपोली है इनके पास टिकट बुकिंग की, कैंसिलेशन चार्जेस इनको पूरा का पूरा मिलता है एंड केटरिंग का भी इनके पास ही है। सो काफ़ी बढ़िया फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। सो IRCTC पे अगर आप चाहें तो monthly इन्वेस्ट कीजिए, एक साथ पूरा अमाउंट मत लीजिए, छोटी क्वांटिटी में ऐड करते रहें और लॉन्ग टर्म व्यू रखें। काफ़ी बढ़िया स्टॉक है IRCTC। बाकी सारे के fundamentals आपके पास ही है, सामने ही है। अगर कुछ चेंजेस होता है तो सोचेंगे इसमें इन्वेस्ट करने का। फिलहाल IRCTC टॉप पिक है इन चारों में से। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.